राजे सरकार द्वारा मरीजों की स्विधाओं को ध्यान में रखते हुए ओपिडी के समय में बदलाव करते हुए सुबह वशाम दोनों समय मरीजों के उपचार के लिए निर्धारित किया गया है लेकिन यहां पर कोई भी डॉक्टर वकरमचारी समय पर नहीं पहुंच रहे दोंगरगर्ड समुदाइक स्वास्थे केंदर वैसे तो इलाज में कोता ही वो रैफर सेंटर के नाम से परसीद है लेकिन इस बार नई बात आ रही है वो है सरकार के आदेशों की अवहेना राजे की भुपे सरकार ने हाल ही में एक नई आदेश जारी किया था कि परदेश के साज के अस्पतालों में ओपेडी का समय सुभे वशाम दोनों होंगे लेकिन यहां के प्रबंदक इस आदेश का पालन करने में सुस्ति रिखा रहे हैं शासन द्वार ने धार्ट समय पर डॉक्टर वकरमचारी पहुंच नहीं रहे हैं जो समय निर्धारित किया गया है उसका पालन भी नहीं कर रहे हैं राजय सरकार ने ओपेडी के समय को चिकित्सकों वर्षास्थे कर्मियों की उपस्थिती में होने वाली अस्विधाओं को ध्यान में रखते हुए नए समय में सुभे आट बजे के स्थान पर नो बजे से दोपहर एक बजे तक और शाम चा साल केंपस में ना रहे कर दूसरे जगहों पर रहते हैं उनके लेट लतीफ पहुंचने से मरीजों को परिशानियों का सामना करना पड़ता है यहां सबसे बड़ी परिशानी यह है कि शिशु रोग के बच्चों को देखने वाला कोई नहीं है बीमो पत पर आसीन टॉक्ट जब इस बारे में बीमो जोक्टर एका से बात की गई तो उन्होंने क्या कुछ कहा आप भी सुनिये समय चिंच किया है और उस समय में डाक्टर पस्तित नहीं हो रहे हैं साथ में कर्मचारी भी नहीं हो तो मरीज है और मरीज के परिजन भटक रहे हैं बताईए प्रदेश की कांग्रेश सरकार ने जन हित को देखते हुए प्रमिक, मजदूर वर्ग और आम नागरीकुन, मध्यम वर्गी परिवार इनकी दिक्कतों को देखते हुए जो दो सिफ्ट में अस्पतालों का समुदायक स्वास्त केंद्र का समय रखा है और आपके द्वारा जानकारी मिल रही है कि डाक्टर इस समय उपलब्द नहीं रहते हैं यदि ऐसा है तो इस बात की सिकायट की जाएगी और ब्योंगो मैडन से भी बात चर्चा करेंगे और आपने अस्पता पड़ी तो उच्छा धिकारियों को भी सम्मल में सिकायट की जाएगी आपने के लिए बाल इकन को क्लिक कर हमारी चैनल को लाइख शेयर और सब्सक्राइब करें थान्यवाद